दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री, कभी हरियाणा की राजनीति के अंदर जिनका परचम लहराता था, राजनीति के जो पीएचडी कहे जाते थे चौधरी भजनलाल, और उनकी सामाजिक और राजनीतिक विरासत को संभालने वाले kuldeep bishnoi. अगर मैं ये कह दूं कि kuldeep bishnoi को पिछले लगभग 36-37 दिन के अंदर, यानी कि एक महीना और 7 दिन, इस समय के दौरान में डबल झटके लगे हैं। जहां राजनीतिक विरासत को वो खो बैठे, वहीं अब सामाजिक विरासत भी धीरे-धीरे उनके हाथ से निकल रही है। kuldeep bishnoi, जिन्हें चौधरी भजनलाल ने अपना सियासी वारिस बनाया था, जिन्हें उनका सामाजिक वारिस भी बनाया गया, पहले 8 अक्टूबर को kuldeep bishnoi के बेटे भव्य बिश्नोई आदमपुर का विधानसभा चुनाव हार गए। उस आदमपुर को हार गए जो चौधरी भजनलाल का अभेद्य घर था। वो आदमपुर जहां पर कभी चौधरी भजनलाल के परिवार के अलावा कोई नेता चुनाव नहीं जीता था। पहली बार जब 8 अक्टूबर 2024 को विधानसभा चुनाव का परिणाम आया तो चौधरी भजनलाल का परिवार यहां चुनाव हार गया, यानी कि ये चुनावी शिकस्त हुई, सियासी शिकस्त हुई। और उसके बाद पिछले लगभग 3-4 दिन से जो एक घटनाक्रम चल रहा था बिश्नोई महासभा का, बिश्नोई महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष devender budiya और संरक्षक kuldeep bishnoi, इनके बीच जो संघर्ष था, जो बात चल रही थी, जो वाद विवाद था, उसका पटाक्षेप कल हो गया बुधवार की रात को। बिश्नोई समाज का एक आध्यात्मिक धाम है बीकानेर के अंदर, मुकाम मुक्ति धाम कहते हैं उसको। वहां हुई बुधवार की देर शाम तक चली जो एक पंचायत हुई, 2 घंटे से ज्यादा वो पंचायत चली और उस पंचायत के अंदर जो 5 प्रस्ताव पारित हुए, उनमें एक प्रस्ताव पारित ये हुआ कि kuldeep bishnoi अब बिश्नोई रत्न नहीं रहेंगे, उनसे बिश्नोई रत्न का सम्मान वापस लेने की बात चली। दोस्तों, आज तक जब से बिश्नोई धर्म, बिश्नोई समाज चल रहा है, तब से लेकर और आज तक केवल 2 ही लोग बिश्नोई रत्न की उपाधि से नवाजे गए, पहले चौधरी भजनलाल और अब उनके बाद में उनके बेटे kuldeep bishnoi. और उन्हीं kuldeep bishnoi से बिश्नोई समाज इस समय अगर मैं ये कह दूं कि नाराज है, यही कारण तो हो सकता है कि जो उनसे बिश्नोई रत्न की उपाधि या अलंकृत वापस लेने की बात चली। बिश्नोई समाज कितना, बिश्नोई धर्म कितना सामाजिक और धार्मिक प्रवृत्ति का है और इसका सृष्टि के लिए, वनस्पति के लिए, पशुओं के लिए, जीवों के लिए क्या योगदान है, अगले वीडियो में आपसे चर्चा करूंगा। इस वीडियो में बात चल रही है उस विरासत की। मैंने एक वीडियो आपको पहले भी शेयर किया था, आपने देखा होगा कि आखिर कैसे संभालेंगे kuldeep bishnoi चौधरी भजनलाल की सियासी और सामाजिक विरासत को।
और मैंने आपको उसी वीडियो में बताया था, आज इस वीडियो में आपको फिर बताने जा रहा हूं कि सियासी विरासत तो वो खो चुके 8 अक्टूबर को ही, और अब कल उनके पास से जो सामाजिक विरासत जो थी, जो उनको बिश्नोई रत्न का सम्मान मिला था, जो उनको बिश्नोई सभा के राष्ट्रीय संरक्षक थे, अखिल भारतीय बिश्नोई महासभा के राष्ट्रीय संरक्षक थे, उस पद से भी अब हटाने की बात चल पड़ी। आपको बताता चलूं कि बिश्नोई महासभा का जो ये विवाद चल रहा है, हालांकि इसको लेकर के बिश्नोई धर्म के, बिश्नोई समाज के लोग काफ़ी नाखुश हैं, और ऐसा समाज जो दिशा दिखाता है, ऐसा समाज जिसकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई बार खुले आम तारीफ की, खुले मुंह से कहा कि बिश्नोई समाज प्रकृति के लिए, वनस्पति के लिए, जीव जंतुओं के लिए एक प्रकार से अहिंसा परमो धर्मा का जो नियम है, उस नियम को अपनी जान की बाजी तक लगाकर निभाता है। तो उस समाज के अंदर जो चल रहा है इस समय को लेकर के, खासकर ये सियासी खींचतान कह सकते हैं इसको, पद की खींचतान। आपको बताते चलें कि devender budiya 3 दिन पहले आए थे सोशल मीडिया पर। devender budiya, devendra bishnoi कह सकते हैं उनको, बिश्नोई महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। राजस्थान के अंदर उनकी अच्छी से है। और devender budiya ने आरोप लगाया सोशल मीडिया पर आकर के, उन्होंने कहा कि रणधीर पनिहार जो विधायक हैं आजकल, उन पर आरोप लगाया कि विधायक साहब ने उन पर दबाव बनाने की कोशिश की, हरियाणा भवन बुला करके उनके साथ में बदतमीजी की, उनके साथ गलत व्यवहार किया। ये बात चली तो दूर तक चली। रणधीर पनिहार के साथ साथ फिर आरोप kuldeep bishnoi पर भी लगे। संत लालदास जो बिश्नोई समाज के बड़े संत हैं, उन्होंने भी सोशल मीडिया पर सामने आकर के कहा कि करोड़ों रुपए की डिमांड की जाती है devender budiya से। बाद में devender budiya ने फिर इसका और विस्तार से इसका वर्णन किया, बताया सब कुछ मंगलवार की शाम को, और उन्होंने कहा कि उनसे 10 करोड़ रुपए की मांग की गई थी विधानसभा चुनाव के दौरान में। उनका यह आरोप था devender budiya का, जिसको उन्होंने सार्वजनिक किया और आरोप में लगाया कि उनसे करोड़ रुपए मांगे जाते थे, और इस सब को लेकर के विवाद और बढ़ता गया। इतना विवाद बढ़ा कि उसके बाद में जो kuldeep bishnoi राष्ट्रीय संरक्षक जो बिश्नोई महासभा के हैं, या उनको हैं कहें या थे कहें, क्योंकि हटाने का प्रस्ताव पारित हो चुका है उनको, devender budiya जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो तो उनको हटाने का लेटर जारी कर चुके हैं। इस लेटर को आप पढ़ सकते हैं। इस लेटर में है कि devender budiya ने उनको राष्ट्रीय संरक्षक के पद से हटाया, और इससे पहले एक लेटर और जारी किया kuldeep bishnoi ने, जिसमें उन्होंने devender budiya को राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से हटाया और कहा कि नया चुनाव करेंगे।
इस लिहाज से मैं कह रहा हूं कि ये जो खींचतान चल रही है बिश्नोई समाज के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद को लेकर के, संरक्षक पद को लेकर के और बिश्नोई रत्न वाली बात और kuldeep bishnoi और devender budiya के बीच का जो विवाद है, तो मैं आपको बता रहा था कि दो लेटर जारी हुए, एक kuldeep bishnoi ने एक सोशल मीडिया एक्स पर जारी किया तो दूसरा devender budiya ने जारी किया। devender budiya ने kuldeep bishnoi को हटाया संरक्षक के पद से और फिर उन्होंने उससे पहले kuldeep bishnoi ने devender budiya को हटाया। खैर, कल जो मुक्तिधाम में जो बैठक हुई, पंचायत चली, उस पंचायत के अंदर जो पांच प्रस्ताव पारित किए गए वो प्रमुख वो प्रस्ताव थे कि एक तो kuldeep bishnoi को संरक्षक पद से हटाने की बात, दूसरा उनसे बिश्नोई रत्न वापस लेने की बात। कहा गया कि क्योंकि kuldeep bishnoi के बेटे का विवाह गैर बिश्नोइयों में दूसरे धर्म में हुआ है, इसलिए उन्होंने सामाजिक जो मर्यादा है बिश्नोई समाज की, बिश्नोई धर्म की, उसका हनन किया है। उसको लेकर के उन्हें संरक्षक के पद से हटाने की बात चली। बिश्नोई रत्न भी उनसे वापस लेने की बात हुई। उसके अंदर यह भी तय हुआ कि अब चुनाव जो होगा आम सभा से होगा, संरक्षक के पास अब राइट्स नहीं रहेंगे, पावर नहीं रहेंगे अध्यक्ष तय करने का या अध्यक्ष चुनने का। और यह भी तय हुआ उस कल की बैठक जो पंचायत चली उसके अंदर कि अब devender budiya ही अध्यक्ष रहेंगे और नया चुनाव होने तक वही अध्यक्ष होंगे। गर्मा गर्मी वाली पंचायत थी। आप इस पंचायत के विजुअल्स भी देख सकते हैं जो सोशल मीडिया पर भी आपको मिल सकते हैं और हम भी आपको दिखा रहे हैं। बात वहीं आ जाती है कि सत्ता का विकेंद्रीयकरण करने की बात चलती है, जिसकी वजह से समाज में बिखराव होता है। सबसे पहला आरोप जो लगाया devender budiya ने, devendra bishnoi ने kuldeep bishnoi और रणधीर परिहार पर, और उन्होंने तो रणधीर पनिहार का ही नाम रखा था, लेकिन संत लालदास ने उसको ओपन कर दिया कि रणधीर पनिहार के पीछे kuldeep bishnoi हैं। वैसे रणदीप रणधीर पनिहार और kuldeep bishnoi का जो रिश्ता है, जो नाता है, वो क्या है, आपको बता दूं कि वो kuldeep bishnoi के साथ जब वो kuldeep bishnoi कांग्रेस में थे तो पनिहार कांग्रेस में थे। जब kuldeep bishnoi haryana जनहित कांग्रेस को चलाए हुए थे तो पनिहार हरियाणा जनहित कांग्रेस में थे। जब भारतीय जनता पार्टी में kuldeep bishnoi गए तो फिर वो भारतीय जनता पार्टी में गए और इस चुनाव के अंदर रणधीर पनिहार के टिकट के लिए पूरा जोर लगाया। kuldeep bishnoi ने टिकट दिलवाया भी और रणधीर पनिहार विधायक भी बन गए। और विधायक बनने के बाद से ये विवाद शुरू हुआ जो पिछले दिनों चलता रहा और उसके बारे में मंगलवार को सामने आकर के devender budiya ने उसका उजागर किया उस सारे मामले को। सबसे प्रमुख बात तो यह है कि मैं आपको बता रहा था कि सत्ता का विकेंद्रीकरण यानी कि सत्ता को अपने आसपास तक सीमित रखना, इसके चलते सबसे महत्वपूर्ण जो बात हुई वो ये गई कि बिश्नोई समाज, जिसको पूरी दुनिया आदर और सम्मान के साथ देखती है, उस समाज की जो सियासी और ताकत की वर्चस्व की लड़ाई ये सड़कों तक आ गई और ये मीडिया और सोशल मीडिया तमाम प्लेटफॉर्म्स पर उनका हिस्सा बनना शुरू हुई।
जो मैं आपको बता रहा था कि विवाद की जो शुरुआत थी और विवाद का जो पटाक्षेप लगभग जो अब होने को है, इस सब के बीच में अगर कहें तो कहीं फिर छवि धूमिल जरूर हुई है kuldeep bishnoi और चौधरी भजन लाल की। कहा यह जा रहा है कि अब ये विवाद जो है, ये जो चल रहा है, ये आगे चल करके इसका अलग रूप सामने होगा। अगर kuldeep bishnoi से जो बिश्नोई रत्न उनसे वापस लेने की बात चल पड़ी, यानी कि kuldeep bishnoi या बिश्नोई रत्न नहीं रहेंगे, उनसे संरक्षक पद से उनको हटाया जाना, यानी कि जो चौधरी भजन लाल की जो उनके पास सामाजिक विरासत थी उसका भी धीरे धीरे क्षय हो जाना, यानी कि नुकसान हो जाना और उनसे वो सामाजिक विरासत भी धीरे धीरे समाज द्वारा वापस ले लिया जाना। सियासी विरासत तो मैंने आपको बताया कि चुनाव हारने के बाद ही खत्म हो गई। सबसे प्रमुख बात यह कि आखिर ऐसा हुआ क्यों, आखिर इस सबके पीछे कारण क्या रहे, आखिर ऐसे कौन सी बातें हैं जिसके चलते बिश्नोई समाज के अंदर kuldeep bishnoi को लेकर के इतना ज़्यादा गुस्सा या निराशा या ये सब कुछ चला, आखिर कारण क्या हो सकता है? क्या सत्ता का जो केंद्र बनने की, वर्चस्व की लड़ाई जो होती है, क्या उसके अंदर ऐसा हुआ भी करता है? अब आगे चल के भी कई सवाल रहेंगे दोस्तों। आगे चल के सवाल ये रहेंगे कि क्या अब जैसा कहा गया बिश्नोई महासभा की बैठक जो मुक्ति धाम में कल हुई, उसके अंदर जो प्रस्ताव पारित किया गया कि अब कोई संरक्षक नहीं होगा और संरक्षक के पास में चुनाव प्रधान का चयन करने के राइट्स नहीं होंगे, kuldeep bishnoi से बिश्नोई रत्न वापस लिया जाएगा, ये सारी जो बातें हैं ये तो इंगित ये कर रही हैं कि जैसे वो विरासत धीरे धीरे छिनने की तरफ है, हाथ से खिसकने की तरफ है। जैसे टाइट मुट्ठी करने से और जो मुट्ठी में रेत होती है वो जल्दी खिसकती है। अगर ये कहें कि जो सत्ता का केंद्र विकेंद्रीकरण करना अगर kuldeep bishnoi अगर चाह रहे थे तो, तो उस लिहाज से तो कह सकते हैं कि उनके हाथ से यूं रेत खिसक रही है जैसे बंद मुट्ठी से रेत हाथ से निकल जाती है। आपको क्या लगता है कि आने वाले दिनों में विवाद कितना और बढ़ सकता है? आपको क्या लगता है कि क्या सामाजिक ताने बाने को ठीक रखने के लिए kuldeep bishnoi को कोई त्याग नहीं करना चाहिए, सामने आकर कहना नहीं चाहिए कि वो समाज की एकजुटता के लिए कुछ भी करने को तैयार हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।